तो गाइस करो जी चेक, ये रहा अपना प्रोजेक्ट। तो hey everyone, welcome back to the Prime. तो गाइस कैसे आप लोग, I hope सभी अच्छे होंगे। तो गाइस काफ़ी दिनों के बाद अपनी मुलाकात हो रही है। पीछे काफ़ी बिजी हो गया था, मैं वीडियो शूट नहीं कर पा रहा था, लेकिन अभी गर्मियों का सीज़न चल रहा है तो ऐसे ही वेले बैठे रहते हैं, कुछ काम धंधा तो है नहीं। तो गाइस एक दिन बैठे बैठे मेरे दिमाग में एक खुरापाती आइडिया आया और वो मैं आपको अभी दिखाता हूँ कि क्या आइडिया मेरे दिमाग में आया। सकते हो पीछे ट्रैक्टर अपना Prime खड़ा है और इसके पीछे भी मैंने कुछ बना रखा है, एक मिनट आपको दिखाता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हो, और एक उस उस तरफ भी लिखा है मैंने कुछ। आपको दिखाता हूँ कि मैं इन गर्मियों की छुट्टियों में अक्सर क्या कर रहा हूँ। गाइस ये चीज़ है ना बिल्कुल नेक्स्ट लेवल चीज़ होने वाली है, क्योंकि कुछ कह नहीं सकते, आप खुद ही देख लो जी। ठीक है, इस करो चेक, खाली दीवार दिख रही होगी आपको, है ना। अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे कुछ drawing जैसी आपको कुछ नज़र आएगी। एक मिनट नज़दीक से दिखाता हूँ मैं आपको। अब देखो गाइस, कुछ कुछ नज़र आ रहा है। इसकी ब्राइटनेस ज़्यादा कम करके देखें तो हाँ जी गाइस, तो अब शायद आपको नज़र आ रहा होगा। तो गाइस ये drawing ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है। नेम प्लेट है वो कंप्लीट नहीं है और इसका जो हुड है वो कंप्लीट नहीं है, और इसके बाद इसके अंदर पेंट करेंगे। तो गाइस ये बैक व्हील है इसका। तो गाइस यार ये वाली चीज़ मुझसे बन नहीं पा रही है, पता नहीं कैसे बनेगी। ये ब्रेक पेडल हो गए इसके, ये वाला फ्यूल टैंक, ये जो ऊपर वाला स्टेयरिंग और जो बोनेट है वो एग्जॉस्ट। तो गाइस जो Prime की ये वाली साइड है आप लोग देख सकते हो, ये वाली साइड एग्जॉस्ट वाली साइड यहाँ पे बना रहा हूँ। तो गाइस इस प्रोजेक्ट को शुरू करने से पहले मैंने इसका मेजरमेंट वगैरह किया था। ये आप देख सकते हो इसका बैक व्हील है, ये फ्रंट व्हील है, ये दोनों व्हील की दूरी डिस्टेंस, और यहाँ पे ये बोनेट वगैरह जो इसका नेम टेम्पलेट जो भी है उसका डिज़ाइन मैंने यहाँ पे डिज़ाइन किया है। तो गाइस इसकी आउटलाइन पूरी कंप्लीट हो चुकी है, आप देख सकते हो। पीछे वाले टायर में भी मैंने काफ़ी सारी मॉडिफिकेशन की है इसके बाद, और इसकी आउटलाइन कंप्लीट हो चुकी है। मैं यहाँ पे पेंट वेंट भी लेके आ चुका हूँ और अब इसको शुरू करते हैं। तो गाइस आगे वाला पीछे वाला दोनों टायर मैंने थो, थोड़े थोड़े रेडी किए हैं, पूरे नहीं हुए। लुक वैसे तो अच्छी आ रही है पर जितनी आनी चाहिए उतनी नहीं आ रही है। वो क्या है कि कलर का मुझे ज़्यादा नॉलेज नहीं है, कहाँ पे डार्क टोन देनी है और कहाँ पे लाइट टोन, उसका मुझे पूरा नॉलेज नहीं है। फिर भी काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। और भी आगे चलते हैं, बहुत टाइम लगेगा भाई। तो गाइस लुक कराऊँ चेक एक बार, करो जी चेक। तो गाइस कल तो ये ब्लैक ब्लैक कंप्लीट हो पाया था और आज ये ब्लू वाला स्टार्ट किया है मैंने।
तो इस वर्क बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो चुका है। ये वाली लाइन बिल्कुल पतली सी होने के कारण बड़ी मुश्किल से बन रही है। बाकी इतना ही कंप्लीट हुआ है, आज पूरा दिन चला गया इसमें। आज आज सिर्फ ये ब्लू ब्लू पेंट है वो वो किया हुआ है आज। तो गाइस काफ़ी दिनों की मेहनत के बाद इतना काम हो पाया है अभी तक। और आपको दिखाऊं इसकी फाइबर को चेक करो एक बार, ऑटोबॉट्स Prime. बाकी गाइस बिल्कुल रियलिस्टिक लग रहा है, जैसे अपना ही Prime हो। अभी भी काफ़ी काम बाकी है, चलो करते हैं कंप्लीट। तो गाइस फाइनली वो टाइम आ चुका है जब मैं अपने प्रोजेक्ट को रिवील करूंगा, जो कि अब हो चुका है कंप्लीट। वो बिल्कुल मेरे सामने है और आपके बिल्कुल पीछे। तो चलिए दिखाता हूँ आपको। तो गाइस करो जी चेक, ये रहा अपना प्रोजेक्ट जो कि पूरा कंप्लीट हो चुका है। काफ़ी दिनों की मेहनत के बाद ये रूप आया है इसका <laughs> जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। इतनी उम्मीद नहीं थी कि इतना अच्छा बन पाएगा, लेकिन यह बन गया। बाकी आप लोग इसको देख सकते हो, काफ़ी रियलिस्टिक लग रहा है। अगर दूर से देखें तो ऐसा लगता है जैसे आज सामने ही खड़ा हो अपना Prime. और जो ये फेंडर है, ये वाला फेंडर, इसका बैक व्हील फेंडर, यह भी काफ़ी अच्छा बना है। पहले मैंने ये नहीं बनाया था, लेकिन पापा ने बोला ये बनाओ, इसके बिना अच्छा नहीं लग रहा है, तो ये बना दिया। तो उसके बाद इसकी लुक काफ़ी इनहेंस हुई है। और पीछे फाइबर हुड, फाइबर हुड पे ऑटोबॉट्स का लोगो एंड Prime. तो गाइस ये आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा और अपना फीडबैक ज़रूर से दीजिएगा। और आप लोग इसमें सजेस्ट कर सकते हो कि मुझे क्या चीज़ इसमें बेटर करनी चाहिए। अगर कोई चीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी तो मैं उसको ऐड कर दूंगा या फिर उसको मॉडिफाई कर दूंगा। तो एक बार कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। तो गाइस पहली बार मैंने इस ऐसा कोई काम किया है जो कि काफ़ी सक्सेसफुल रहा है और जो गांव वाले देखते हैं वो भी काफ़ी तारीफ़ करते हैं इसकी। और पूरे गांव में ये ऐसे बोलते हैं ना, जो एक लहर की तरह फैल गया था कि मैंने ऐसा ऐसा कुछ काम कर रखा है। <laughs> और जब मैं इसको बना रहा था तो काफ़ी लोग इसको देखने भी आ, आते थे। और जो लोग गली, आप देख सकते हो यहाँ पे एक गेट लगा हुआ है हमारे, तो जो भी इस गली से जाते थे वो वो भी देख कर यहाँ पे आ जाते थे देखने के लिए। तो यार काफ़ी अच्छी फीलिंग थी वो भी। लेकिन अभी ये कंप्लीट हो चुका है, अभी अपने पास कोई और प्रोजेक्ट है नहीं, तो देखेंगे आगे भी कुछ ऐसा करेंगे। अगर आपको ये पसंद आता है तो, अगर नहीं आता है तो फिर ऐसा कुछ नहीं करेंगे हम। <laughs> वैसे एक प्लान मैंने बना भी रखा है, थोड़ा बहुत ऐसे दिमाग में सोच रखा है कि इसके पीछे भी कुछ हम लोग ऐड करेंगे, जैसे या फिर तो ये या जो कंबाइन मशीन है ये कर देंगे, या फिर ट्रॉली कर देंगे, या फिर हेरो वगैरह जो भी कुछ इसके अंदर अच्छा लगेगा, वो हम लोग इसके पीछे ऐड करने वाले हैं क्योंकि काफ़ी पीछे भी काफ़ी जगह पड़ी है अभी तक। और गाइस मैंने एक चीज़ और बनाने की कोशिश की थी, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो बम्पर के नीचे ये जो सांकल वगैरह होती है वो बनाने की कोशिश की थी, लेकिन वो पेंट में ऐसी अच्छी लगती नहीं, इसलिए मैंने उसको छोड़ दिया। और गाइस इसके अंदर मैंने की भी लगा रखी है, जब कभी भी ज़रूरत पड़ेगी तो इसको स्टार्ट करके ले चलेंगे अपन लॉन्ग ड्राइव पे या फिर कुछ अजीबो गरीब करने के लिए। तो चलिए गाइस आज की वीडियो बस इतना ही, अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए एडवेंचर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जय श्री राम।